देखिए इनका नाम पिंकू कुमारी है और इन्होंने तीन प्यारे प्यारे बच्चों को जन्म दिया है जिसमें एक लड़का है और दो लड़की है। देखिए तीनों बच्चे कितने प्यारे लग रहे हैं। कब जन्म बानी ना एकदम।
हाँ खुश बानी।
तो एगो सोहर गा के सुनाई।
सोहर ना आवेला।
अच्छा थोड़ा सा गुनगुना दी। <laughs> नानी बानी इतना खुश बानी तो थोड़ा सा तो बनता ना।
त हमरा ना आवेला सोहर त का गाई कुछ अइबे ना करेला ना हमरा गाना उना ना आवे।
कुछ ना आवेला। अच्छा तो एगो गाना चलेला ना बबुआ के बरही मना दी राजा जी इहो गा के सुना दी। पता चलल कि तीन गो बच्चा बा तब रउआ का सोचनी कि तीन गो बच्चा कहाँ से आ गइल? लोग के तो दुइये गो बच्चा होला ज्यादा से ज्यादा तीन गो कैसे? छः छः महीने का बच्चे को एबॉर्शन कराना तो काफी रिस्की हो जाएगा ना फिर।
हम्म हम्म।
कि दादी कहलन कि ना कि अब
दरवाजा पर पूरा सब लोग गंजा हुआ है कि किसी भी तरह बस एक झलक दिख जाए बच्चों का। अच्छा पहले डर लागल रहे जब पता चलल कि छः तीन गो बच्चा बा बेटी के पेट के अंदर?
हम्म पहिले पहिले त डर लगते रहे।
तो का सोचले रही? जब पता चला तो काफी डर गई होंगी।
का हम्म।
डॉक्टर क्या बोले थे? जब डॉक्टर ने बताया कि इस महिला के अंदर तीन बच्चा है तो आपको मतलब डॉक्टर से नहीं पूछी कि ये कैसे हो गया भाई?
हम्म। हमन डॉक्टर का बोली डॉक्टर बोललक कि बुतका ठीक बा खियाई पियाई अब राउर भाग भविष्य जाने।
हम्म। हम्म, तो आप डर गई थी एकदम बेटी को लेके।
हम्म त डरे हाँ।
अच्छा आप क्या सोच रही थी?
माने हम का सोचत रही सोचत रही कि हमर लड़की ना जिही अब।
अच्छा तो लड़की लड़की के डर रहे नाती पोता के डर ना रहे।
ना
आदमी कहता है कि जच्चा से ज्यादा मोह बच्चा के लागेला तो रउआ बच्चा से मोह ना रहे जच्चे से मोह रहे।
ना ना खाली हम अपना लड़की खातिर मरत रही।
ऐसन का है। <laughs> देखिए बिहार से आप हर दिन अलग अलग कहानियां देखते हैं और जब कहानियां देखते हैं तो आप सोच में पड़ जाते हैं। एक ऐसी कहानी हम एक बार फिर से आपको दिखा रहे हैं जहां एक महिला ने तीन बच्चों को जन्म दिया है और ये मामला chhapra जिले का है। क्या नाम है आपका?
पिंकू कुमारी।
देखिए इनका नाम पिंकू कुमारी है और इन्होंने तीन प्यारे प्यारे बच्चों को जन्म दिया है जिसमें एक लड़का है और दो लड़की है। देखिए तीनों बच्चे कितने प्यारे लग रहे हैं। कब जन्म हुआ इनका?
चौबीस तारीख के। बस हम्म
खुश है? अच्छा डर लगा था? तीन तीन बच्चा था पेट में।
हम्म पूरा डर लागत रहे।
त डर लागत ना रहे।
अच्छा पता कैसे चलल रहे?
अब एन अल्ट्रासाउंड भइल तब छः महीना के भइल त अल्ट्रासाउंड भइल त ओकरा बाद पता लग
अल्ट्रासाउंड भइल।
पता चलल कि तीन गो बच्चा बा तब रउआ का सोचनी कि तीन गो बच्चा कहाँ से आ गइल?
हम्म।
लोग के तो दुइये गो बच्चा होला ज्यादा से ज्यादा तीन गो कैसे?
हम्म।
त उ सब लोग कहले इनका लोग घरे लोग के लोग कहलक कि गिरा देवल जाओ
पहिले कहनी से कि का कइल जाओ ना कइल जाओ।
हम्म।
त मम्मी लोग कहलन कि ना कि रहे दे
छः छः महीने का बच्चे को एबॉर्शन कराना तो काफी रिस्की हो जाएगा ना फिर।
हम्म हम्म।
कि दादी कहलन कि ना कि अब खस खतरा नहीं होई रहे दी।
अच्छा डॉक्टर से नहीं पूछी कि मेरे पेट के अंदर तीन बच्चा कहाँ से आ गया? सबको तो दो ही होता है।
अब डॉक्टर का करी।
त डॉक्टर अब उ अल्ट्रासाउंड कहता कि अब इनकर का होखो।
हाँ अल्ट्रासाउंड डॉक्टर कइलक।
मतलब डॉक्टर भी सोच में पड़ गए होंगे ना भाई ये महिला है कि क्या है, है ना?
हाँ।
हम्म।
देखिए हमारे साथ नानी है, महिला अभी अ, थोड़ा तबीयत ठीक नहीं है तो ज़्यादा बोल नहीं पा रही है। ये नानी है, बच्चों की नानी है। कैसा लग रहा है?
अच्छा लागता।
अच्छा पहले डर लागल रहे जब पता चलल कि छः तीन गो बच्चा बा बेटी के पेट के अंदर?
हम्म पहिले पहिले त डर लगते रहे।
तो का सोचले रही?
का सोची सोचनी कि एकरा के मने अथी कर दिया।
हम्म।
हाँ त इनकर दादी कहली कि ना रहे दी जौन होखे के होई होई।
हाँ।
त छोड़ देनी।
तो फिर बच्चा तीनों नॉर्मल जन्म लिया सब?
हाँ नॉर्मल भइल बा।
हम्म।
नौ
तो अ, फिर तीनों का वजन कितना था?
एगो के बाटे दू किलो बीस ग्राम दू किलो दस ग्राम दू किलो पचास ग्राम।
हम्म। मतलब दो किलो के मतलब अढ़ाई किलो के अंदर ही तीनों बच्चे हैं ना?
हाँ। हाँ हम्म।
तो पेट तो बहुत ज़्यादा निकला होगा फिर?
मने उठ बैठ कुछ ना होत रहे।
हम्म।
हम्म खाली सुत रहत रहस।
और जब पता चला तो काफ़ी डर गई होंगी। डॉक्टर क्या बोले थे?
हम्म।
जब डॉक्टर ने बताया कि इस महिला के अंदर तीन बच्चा है तो आपको मतलब डॉक्टर से नहीं पूछी कि ये कैसे हो गया भाई?
हम्म। त मने डॉक्टर का बोली डॉक्टर बोललक कि बुतका ठीक बा खियाई पियाई अब राउर भाग भविष्य जाने।
हम्म। हम्म तो आप डर गई थी एकदम बेटी को लेके।
हम्म त डरे हाँ।
अच्छा आप क्या सोच रही थी?
मने हम का सोचत रही सोचत रही कि हमर लड़की ना जिही अब।
अच्छा तो लड़की लड़की के डर रहे नाती पोता के डर ना रहे।
ना।
आदमी कहता है कि जच्चा से ज़्यादा मोह बच्चा के लागेला तो रउआ बच्चा से मोह ना रहे जच्चे से मोह रहे।
ना ना। खाली हम अपना लड़की खातिर मरत रही।
ऐसन का है?
<laughs>
एक बड़ी बेटी बड़ी।
हाँ इहे एगो बाड़ी।
अच्छा एक ही बेटी है भाई बेटी से माँ को और माँ को बेटी से बहुत ज़्यादा प्यार होता है तो ये सोच रही थी कि मेरी बेटी सेफ़ रहे बच्चा अगर ना भी होगा तो ठीक है।
हाँ हाँ हाँ।
तो आप क्या कहेंगी तीनों बच्चों को?
अब हमर तीनों सब जियो बढ़िया रहो।
खुश बानी ना एकदम?
हाँ खुश बानी।
तो एगो सोहर गा के सुनाई।
सोहर ना आवेला।
अच्छा थोड़ा सा गुनगुना दी। <laughs> नानी बानी इतना खुश बानी तो थोड़ा सा तो बनता ना।
त हमरा ना आवेला सोहर त का गाई कुछ अइबे ना करेला ना हमरा गाना उना ना आवे।
कुछ ना आवेला। अच्छा तो एगो गाना चलेला ना बबुआ के बरही मना दी राजा जी इहो गा के सुना दी। <laughs> इतना तो कर सकिना ना यूँ नहीं है याद। अच्छा गांव घर के आदमी पूरा भीड़ लगेले बड़न दरवाजा पे दिखाइए थोड़ा सा।
ना।
देखिए दरवाजा पर पूरा सब लोग गंजा हुआ है कि किसी भी तरह बस एक झलक दिख जाए बच्चों का। और पूरा गांव का लोग भी हम लोग जब आ रहे थे गांव में एंट्री कर रहे तो लोग बोल रहे उन्हीं के घर जा रही है जिनके घर तीन बच्चा हुआ है।
हम्म हाँ हाँ।
मतलब गाँव में पूरा हल्ला हो गया है।
हाँ पूरा हल्ला बा।
तो लोग रोज आते हैं देखने।
ना कोई ना देखे आवेला।
आप तो हम लोगों को भी अंदर नहीं आने दे रही थी तो लोगों को क्या बोल रही थी आप? कि जाइए अभी हम नहीं देखने देंगे।
हाँ अच्छा मन त नइखे अच्छा त कैसे कोई के ढुके दिए बहिन हैं।
हम्म। तो बरही नहीं है मनल अभी?
ना अभी बरहिया नइखे
अच्छा अ, इनका राउर दामाद का करी ना?
मजूरी करीला।
हम्म, तो पहले से भी बच्चा रहा।
हम्म पहिले से तीन बच्चा बा दूगो लड़का बा एगो लड़की बा।
तो अब मतलब तीन लड़का तीन लड़की।
हम्म छः गो हो गइल।
तो पढ़ा लिखा के एकदम बनावे के बना अफसर?
बनावल ना जाई हैं तब।
मेहनत करे के बाद। क्या बोली हस्बैंड से? अब आगे क्या करना है?
पढ़ावल जाई सब कोई।
पढ़ावल जाई।
हाँ।
तब सरकार
हस्बैंड गुस्सा नहीं है ना?
नहीं।
खुश है?
तब मने मदद
हाँ।
मिलने आए थे?
नहीं।
हाँ मिल के चल गइनी
नहीं मिलने आए थे?
वहाँ हॉस्पिटल में बनवाए।
हॉस्पिटल में आए रही।
अच्छा तो मतलब मायके में ना आई नहीं?
बड़ा हाँ बरहिया
नहीं।
दामाद बाबू ना आई नहीं घरे?
ना बरहिया के आए।
अच्छा बरही के आए खर्चा करे।
हाँ
अच्छा नाना खुश बानी?
सब कोई खुश बा।
तो देखिए ये chhapra का मामला है और यहाँ एक महिला जिनका नाम पिंकी पिंकी नाम है ना आपका? पिंकू कुमारी ने तीन छोटे छोटे बच्चों को जन्म दिया है और तीनों देखिए कितना प्यारा है। ए ए देखिए ये बाबू है जो सोया हुई कुछ देर पहले ही अंगड़ाई ले रहा था, बहुत प्यारे।
बाबू हाँ ए लड़किया का है नहीं खाला सुनत तू लइका
देखिए देखिए ये देखिए भाई अब ये जग रही है और ये देखिए कितनी प्यारी लग रही है। ये बच्ची है और ये भी बच्ची है और ये भाई बच्चा है। देखिए तीनों अंगड़ाई ले रहे हैं। हम लोग की आवाज़ सुन के इन लोग को शायद महसूस हो रहा है कि कोई बोल रहा है, है ना? अच्छा तेल पानी लगावे में तो बड़ी दिक्कत होत होई।
हम्म अबेरे बे हाँ दिक्कत होला ना।
नानी के त एकदम खटैया हो गइल बा।
हम्म हम्म
त आजी के नहीं कहत कि रौरो आई भाई इतना नात नातिन हो गेलन त।
आज ही वहाँ तीन गो लइका बड़न सन सम्हारा तरी।
अच्छा पहले उनसे तीन गो संभालते तो दीदी तारा इतना जल्दी काहे रहे?
हम्म हाँ
सरकार कहता हम दो हमारे दो, तू छह गो कर देलू। हाँ?
क्या
हाँ
अच्छा भगवान को देना है ना।
ये होगा तो बार क्या होगा दे देंगे।
त का मदद
हम्म।
हमें मदद करी लोगन।
मदद त करेला पड़ी।
नानी के तो भाई चोरी का निकाल निकाल के देवे के पड़ी है ना। जब अहन मायके में तब धीरे से धरावे के पड़ी कि ले बुचिया। बोलिए सही बोल रहे हैं ना?
हाँ अच्छा रही तहन त देबे आमदी करी का।
अच्छा पतो बाड़ी जका बेटा के डर से नहीं बोला।
ना पतो अभी नइखी है।
तो देखिए भाई ये chhapra का मामला था और बहुत अच्छा लग रहा है। सबसे बड़ी बात ये है कि महिला ने तीन तीनों बच्चों को नॉर्मल जन्म दिया है, मतलब नॉर्मल डिलीवरी हुई है, ऑपरेशन नहीं हुई है। आजकल नॉर्मल सिचुएशन में भी लोग ऑपरेशन करा रहे हैं और इनका नॉर्मल डिलीवरी है और तीनों के तीनों बच्चे एकदम ठीक है। सबकी वजन अढ़ाई किलो के अंदर ही है। तीनों बच्चे उल्टा जन्म लिए थे, तीनों का उल्टा जन्म हुआ था, दो गो उल्टा था एक सीधा था।
हाँ उल्टा भर रहस लइका ना दूगो उल्टा रहे एगो सोझ रहे।
तो बहुत ही ऐसा सिचुएशन नहीं था कि नॉर्मल हो, लेकिन भगवान के दया से इनका सब कुछ ही ठीक हुआ और अभी भी बच्चे बहुत ठीक है, बहुत क्यूट भी है।
नॉर्मल हो गइल।
इन्हों को, इन तीनों को देख के बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो आपका क्या कहना होगा? और हम आपको बता रहे हैं कि बिहार से लोग अलग-अलग कहानियाँ लोग आपको दिखाते हैं, रोज़ आप अलग-अलग कहानियाँ देखते हैं। उन्हीं में से एक कहानी ये भी है कि एक महिला ने तीन प्यारे प्यारे बच्चों को जन्म दिया है। तो आपको ये स्टोरी कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद। ऐसी तमाम बड़ी जानकारियों के लिए जुड़े रहिएगा हमारे साथ।